योट सुब गईज कैसे आफसे भी लोग वेलकम बैक टो अधर गेम ले वीडियो तो गईज जार आचे में दुबार से किलने जा रहे हैं GTA 5 तो आफसे भी लोग को याद होगा कि लासले एपिसोड में हम लोग गए थे बिग माफिय घर पर मतलब उससे में ये बात करने थे क जो घर तुमने खरीद है ये घर मुझे चाहिए अब हम लोग उसको मार के वो घर नहीं ले सकते कोई आपको बता है बिग माफिय का वास बहुत ज़्यादा पावर है बहुत ज़्यादा फोर्स है बहुत ज़्यादा वैपन है तो इसलिए मैंने उससे आराम से बात करी ले मेरे साथ आस तक कभी नहीं हुआ तो गाईजर अभी नहीं ये सारी की सारी बात जो मैंने फ्रैंकिलिन ट्रैवर एंड लेस्टर को बता दिया है और वो लोग प्लैन बना रहे है कि उन्हें बिग माफिय का क्या करना चाहिए उसे मारना चाहिए उससे पंगा लेना यानि कि अगर हम लोग कुछ भी करते हैं बिग माफिय के साथ तो वो लोग हमारे योग पर इतनी जादा गोलें चलाएंगे पूचो मत अभी फिलाल मैं अपने किराये वाले घर पर तो पोच्छुगा और मेरी सारी की सारी गाडिया नहीं यहां पर सेफ खड़ी हुई है और गाईसर मेरे दिमाग में एक छोटा सा थोट था मैं पता है क्या सोच रहों कि एक स्नाइपर लूँ और बिग माफिय के घर पर जा कर रहों सो एकदम दूर वैट के ठोक दूँ अगर देखो बिग माफिय मुझे नजर आएगा तो आज ही मैं उसको मार दूँगा अगर फिर हम लोग सीधा जाएंगे बिग माफिय को लॉंग रेंज मारने और अगर वो नजर आ गया तो बिग माफिय खेल जो मैं वहीं पर खतम कर दूँगा तो चलो काईसर अभी फिलाल मैं अपनी बाइक भगाता भगाता पोचने वाला हूं सीधा एम्यूनेशन की शौप प जल्दी से अपनी बाइक को यहीं पर पाक कर देता हूं और आपको पता हो गया है लास टाइम ना मैंने अपनी एक स्नाइपर भी मोडिफाय करवाई थी लेकिन यार उसके अंदर मुझे एक मतलब जो मेरी एडवल्य है मुझे उसे मोडिफाय करवाना था बट मैंने दूस आर्मर भी बाइक करना है जिससे मेरी हेल्थ हो जएक काफी ज़्यादा प्रोटेक्ट रहेगी तो यहां पर मैंने एक आर्मर भी बाइक कर लिया है अभी ना मोग जल्दी से निकल लेते हैं सीधा बिग माफिया को मारने अब मुझे ना मतलब की कंफर्म नियों कि मैं उसे मार पाऊँगा या फिर नहीं मार पाऊँगा लेकिन आ मुझे इतना पता है कि मेरे को कोई दिक्कत नहीं होने वाली क्योंकि यार मैं बहुत जाता दूर से उसके ओपर फायर करूँगा और वहां पर से ना किसी को भी कोई भनक नहीं होने वाली क्योंकि मैंने अपनी गन क लेकर हाईवे पर आगया हूँ अब बस सीधी भगाने है तो चलो काई सेर अभी फिलाल मैं अपनी ट्रॉन बाइक को 1500 किलोमेटर परार की स्पीड से भगाता बगाता बिग माफ़े घर पर पहुचने वाला हूँ लेकिन एक बारी चल कर देखता है क्या पता वो हमारे महा तो मारा जाए अभी नबस थोड़ा सा मेर को अपनी गाड़ी को ओल ले जाना और पीछे की तरफ में मैंने एक रैबिट खुचल दी अपनी बाइक से तो काईजर मुझे ना यहाँ पर एक ओफ रोड वीकल लाना चाहिए था या फिर कोई टूरिस्ट बाइक लानी चाहिए थी लेकिन यहाँ पर मैं लेकर आगए उन ट्रॉन बाइक जो क्यार हाईवे पर यह बड़िया तरीके से चलती है क्योंकि इस बाइक के जो शौकर है ना उतने जादा बड़िया नहीं है और यहाँ पर यह ढंक से चल नहीं रही और सामनी की तरफ में आप लोग देख पा रहे हो यह जो विला है यानी यह जो मैंशन है जो घर है तो यह यह वही वाला घर है जिसके अंदर बिग माफिया रह रहे है अभी ना यहाँ पर मैं थोड़ा सा स्काउट करकर देखता हूँ और अपनी AWM के अंदर मैं एडवांस स्कोप इसलिए लगा कर लाया था ताकि मैं यहां से काफी दूर से सब कुछ देख सकूँ बाकि ना यहां पर मतलब कि गेट पर काफी ज़्यादा सिक्योर दिरात में आकर मुझे ना दिन में आना चाहिए था लेकिन बता अगर मैं दिन में आऊँगा ना तो जितने भी सिक्योरिटी गार्ड इसके खड़े हूँ है यह मेरे को देख लेंगे बहुत राम से इनकी नजरे बहुत ज़्यादा तेज है तो गाइस एक बारी थोड़ा और आगे चल कर देखते हैं क्या पता वो अपने बेडरूम के अंदर सो रहा हो और अगर मुझे यहां से उसका बेडरूम दिखेगा तो मैं उसको सोते सोते यहां पर स्नाइपर बजा दूँगा लेकिन यहां पर ना सारे के सारे बुलेट प्रूफ ग्लास लगे हो है जिस स्नाइपर के एकदम सामने बैठा हूँ है लेकिन अगर मेरा शोट यहां पर मिस्स होगा ना बहुत जदा गरबड हो जाएगी और भाई सब यह तो अंतर जा रहा है इसको मेरे शोट तो बजा दिया लेकिन मेरे साब से यहार हैट शॉट मारना चाहिए था बट मैं पता है जाता कि ना वह थोड़ा सा अकेला हो जाए फिर में उसे मार दू बट यहां पर तो वह अंदर की तरफ में चला गया है एक काम करता हूँ नीचे वाले बंदो को ना भी पता नहीं चला है उर यहां पर ना शाय से इन्हें पता चल गया ओ भाई अभी कुछ नहीं कर सकते भ बंदों को इतनी आदा खबर निया एक को तो मैं गिराओंगा आजो बेटा जिसको बुला लो एक को भी मैं नहीं छोड़ने वाला नहां पर पीछी वाले बंदों को पता चल गया और जो नीचे से बंदे आ रहे थे ना भागते वे हो सकता है कि भागते बागते जल्दी से मे बचेगा अब एडवलें का जब शॉट पढ़ता है तो बंदा तो फिर मरी जाता है लेकिन यार देखो हैड लगा होता तो मैं मानता मर जाता अगर अभी बोडी शॉट लगा है तो हो सकता है कि वो बज जा है क्योंकि आपने देखा हो केल भी मेरे एक बंदे ने बंदे न गोलियां चला रहे हैं भाई सब निकल तीरी ऐसी की तैसी एक और को डाउन कर दिया है अब पर पीछे की तरफ से भी गोलियां तो चल रही है अभी मैं पंगा नहीं लेने वाला भाई अगर इन्होंने मेरे को अच्छे से देख लिया मेरी शकल देख ली ना तो भाई सब बिग माफिया मेरे घर पर ही अटैक करवा देगा अभी यह है कि जिन जिन ने मेरी शकल देखी थी मैंने उनको तो पूरा मार दिया है अभी जल्दी से हम लोग अपनी बाइक में बैटकर यहां से निकल लेते हैं वाई सब बहुत खतरनाक सीन है तो गैस यहां पर मैं शिट यार क्या कर दिया मैंने थोड़ी सी अगर मैं पहले गोली चलाता तो बहुत बढ़ी रहता लेकिन अगर वो गोली मिस हो जाती ना तो फिर जो मामला है वो और जाता खराब हो जाता मतलब कि फिर बिग माफिया को पता चल जाता कि यह हरकत किस की है क्योंकि वो अपन कि बाद बिग माफिया थोड़ा सा एलर्ट हो जाएगा वाई शिट यार तूखी गाईसर अभी हम लोग फिलाल पोचने वाले हैं लेस्टर की न्यू वाले ओफिस में जूकि उसने बाई करा था वनीला यूनिकॉन के अंदर अभी जल्ली से चल कर देखता है कि आखिरकार इ हमार से भी कोई लड़ाई नहीं है बिग माफिया को लग रहा है कि इन्होंने मेरे 800 मिलियन डॉलर दे दिया और अभी उसके लिए हम लोग दोस्त हैं लेकिन भाई अभी हम लोग उससे बदला लेने वाले हैं तो यहां पर ना सबसे पहले मैं आपको अपना ATM में बैलेंस मेरा बैलेंस आगिर कार चल क्या रहा है यह देख लो गाईस मेरे बास ATM में सिर्फोर सिफ अभी दो डॉलर पड़े हुए हैं मतलब कि जितना पैसा था सारा का सारा मैंने बिग माफिया को दे दिया है अभी ना जल्दी से हम लोग चलते हैं अंदर की तरफ में और देखते प्लान बनाते थे वरना यह चीज़ अलाउड नहीं है बागी न आप लोग यहां पर देख पार हो यह तीनों तो फिलाल अपना यहां पर खड़े हो के प्लान डिसकस कर रहे हैं तो कि गाईस आर अभी ना मेरी फिलाल यहां पर लेस्तर से बात होगी हो लेस्तर ने मुझे पूरा का पूरा प्लान डिसकस कर दिया यानि समझा दिया कि आखिर कार उमें करना क्या है और फ्रैंक लिन और लेस्तर यानि फ्रैंक लिन ट्रैवर को यह जो प्लान पहले से पार नको को हमें करना किया है न मतलब कि बिग माफिया को मारना है उसके घर में घुसके अब लेकिन न उससे पहले विया है जो कि बहुत जदा इंपोर्टन अ capital है और बाहर अभी हम लोग आकर बैट गया है Franklin की गाड़ी में Franklin सही मैं मज़े ले रहा हूँ उसको उसकी गाड़ी में नहीं विटा रहा वैसे अभी ये मज़े का टाइम नहीं है ये serious टाइम है तो जल्दी से गाड़ी में बैठ जा तो हाँ guys अभी मैं ये कहार था कि अभी हमें मतलब कि जो big mafia है उसको मारना है तो हम लोग मारें गैसे उसे मारना इतने ज़्यादा असान नहीं है तो guys अभी ना lesser के plan के मुताबित हमें सबसे पहले जाना है military based weapons तुराने के लिए अब देखो भाई मेरे पास तो काफे सारी gun है Franklin के पास भी है और Trevor के पास भी है लेकिन भाई सीन अभी कहा है न कि Lester ने बोला है कि हमें अपनी team को यानि कि अपनी gang को पहले थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा हमें थोड़ी बहुत ना मतलब green gang के बंदे अपने साथ ची है और थोड़ी बहुत lost gang के बंदे अपने साथ ची है और हम सारे मिलकर जाएंगे बिग माफिया को मारने के लिए अकेले हमारे बसकीनी है ऐसा लेस्टर कहा रहा है क्योंकि यार सची में यही बात है उसकी जो force आना वो बहुत जदा बढ़ी है तो हम तीनों जाने वाले military base वहां से काफी सारे weapons तुराएंगे और वो सारे weapons लाकर दे देंगे green gang के बंदों को और lost gang के बंदों को तो guys आप सभी लुग को याद होगा काफी टाइम पहले ने हम लोग terrorist को एक secret tank चुरा कर लाए थे जो क्यार काफी जाता powerful था बहुत जाता bulletproof था और उस tank से हम लोग ने ballast gang से fight करी थी और उस tank की वज़ए से हम लोग ballast gang को मार पाय थे और उससे जीत गई थे तो अभी ना सबसे पहले मैं जाने वाला हूँ वो आला जो tank है न हमने franklin के घर के पीछे वाली party परी छुपा कर खड़ा कर दिया था तो अभी ना जल्दी से हम लोग फिलाल पहुच चुके हैं पर franklin के घर पर और लेस्टर को ना एक एक चीज याद रहती है और लेस्टर याद दिला देता है तो यहाँ पर अभी फिलाल franklin के जो गाड़िया मैंने उसके घर पर लाकर खड़ी कर देती है अभी ना मैं जल्दी से उपर जाकर वो आला जो tank है ना उससे लेकर नीचे आ जाता हूँ तो guys है सची में वो जो tank है ना और पूर का पूरा bullet proof है मतलब कि चाहे भार से तुम कितनी भी गोलिया चला लो हमें बिल्कुल भी नी पढ़ने वाली और जो इस tank के ओपर यह वाली गन लगी हुई ना भाई ये भी बहुत ज़्यादा powerful है मतलब कि अगर इसे हम लोग कोई गाड़ी फोर ने लगते हैं तो दो मिनट के अंदर चुटकियों में गाड़ी फूर जाती है तो अभी ना जल्दी से अपने tank को नीचे लेकर चलता हूँ और यहाँ पर भाई जल्दी से और tank के अंदर बैठो और यहाँ पर अभी देखते हैं कि उपर वाली जो गन लगी उसे कोन चलाएगा तो चलो भाई अभी Franklin जो है गन चलाने के लिए बैठ चुका है और यहाँ पर tank में ब्रेक नहीं लग रहे है बसना में सामने से थोड़ा यह वाला ब्रिज और क्रोस करना है फिर military base का main entrance gate जो है आ जाएगा और उस gate के अंदर घुसता ही पुलिस वाले जो है में मारना शुरू कर देंगे क्योंकि हम लोग कुछ खतरना के entry करने वाल है निकलो यहां से तुमारी भैंस की रंग जिसको बुलाना है बुला लो अभी ना किसी का डर नी मारा क्योंकि हमारे पास जो गाड़ी है वो बहुत ज़्यादा खतरना का मार इसको मार किसी को नहीं छोड़ना भाई कमें भी काड़िया फोड़ दूगँ है सारी कि सारी तो कि गाई सैंदर आग लगकी जब पूर पूरा का पूरा टैंक फोड गई यह देखो इस वाले टैंक को मा पूरा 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 पाकल बनाने वाला हूं बस ने इनको गोल को वाने दो यह आपस में एक दूसरे को मार देते हैं देखो भाई यह चुटकियों में इनका खेल पतम कर दिया और सामने से एक टैंक और आ गया इसको भी ऐसी मारना पड़ेगा तो भाई यार यह देखो यहां पर ना इन इनके टैंक को गोल चक्कर घुमा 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 के ऐसा सीन कर दिया है कि जब यह लोग फायर कर रहते हैं तो गल्ती से अपने बंदे को मार डाल लेते और यहां पर ना सामने की तरफ में इनके पास काफी सारे कारगो प्लेन खड़े हुए हैं तो यहां पर मैं सोच रहा हैं और इनका पूरा पूरा कारगो प्लेन जो है फट चुका है तो की गाईस है अभी ना फालतु की मस्ती हम लोग बाद में करेंगे अभी न सीधा मैं जाने वालों इनके में एरिया में जहां पर वैपन्स रखे होते हैं अब फिलाल मिलिटरी बेस है हर जगा हमें वैपन मिल लेकिन वाली जो बिल्डिंग है उसके अंदर हमें काफी जदा अराम से मिल जाएंगे क्योंकि ना वहां पर मैंने वैपन से लखे हुए देखे हुए हैं अभी जल्दी से चलते हैं इस बिल्डिंग के अंदर और जितने भी वैपन से उसको गाड़ी के अंदर लोड कर वा बाहर रहोगे तो नहीं बचने वाले और फिलाल मैं तो भागते बागते अंदर आगे और तेरी भैस की टंग ये अंदर क्या कर रहे है भाई एक सिगन रुख जो चल तेरी ऐसी किता से निकल गंजे तो कि गाइस यार यहाँ पर तो फिलाल कोई भी वैपन क्रेट नहीं पड बाहते हैं जल्दी सेनाम लोग वहां पर चलते और देखते हैं उपर उपर से निकल कर आए एक दो लोग नहीं तो लोक तक फिसी का बहुत हीS मुझे न जुक होड़ा दुँआ है ho तो भी यही पड़ता पता नहीं कहां चला गया ओकी तो फ्रैंकलीन पीछे यह फ्रैंकलीन पीछे देख अंधे बंदे आ रहे हैं तेरे ओ भाई सब फ्रैंकलीन अपना अलगी होश में उसको लग रहा सारे के सारे मर चुके हैं और यहां पर ना भी जल्दी से गाड़ी में बैठो दूसरी जगह पर चलता है बंदे माने के और भाई ट्रैवर नी आने वाला ट्रैवर का मत्था लगी चलता बच गया भाई भूलिया आगे उत्तिरी की वाई सामने से टैंक लेकर आगे एक मिनट रुख जाओ इसको ना इसके टैंक से बाहर निकालता हूं तेरी अब इसे बताता हूं भाई सब टैंक चलाएगा इधर आप चोणाओ अब क्या हुआ भाई सब टैंक के अंदर बैट के शेर बन रहा है तो भी ना जल्दी से हम लोग चलते हैं दूसरी जगह पर जहां पर हमें वैपस मिलने वाले हैं फटाफट से अपनी गाड़ी के और सामने से पुलिस वालो की एक गाड़ी और आगी है और अगर ट्रैवर इने देख लेता ना तो इनको भी पहले मारता फिर हमारे साथ आता तो शायद से इस वाले वेराउस के अंदर हमें वैपन्स जो हैं मिल जाएंगे तो ना भी जल्दी से अंदर चल कर देखते हैं यहाँ पर भी कोई ओ तेरी यह देखो यहाँ पर इनके सारे के सारे वैपन्स लोड आउट उतरे पड़े हैं तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर सामने की तरफ में देख पारे हैं जितने भी पुलिस वालो की वैपन है वो सारे के सारे यहाँ पर उतरवा रखे हैं इसके अ इन लोग को मारने और यहां पर पीछे से भाई सब एक सिकिन रुख जो कोई ने कोई तो बजू का चला रहा है बेटा यह मत भूलो कि मेरे पास भी बजू का है अगर मैं चलाने पर आगया तो मूँ तोड़ दो और यहां पर यह तो फायर वर कर वाला लॉंचर था और भाई निकल कर भागने का टाइमजे अचुका है अकर थोड़ी दीर भी हम लोग यहां पर रुके तो हो सकता है कि पुलिस वाले अब ही हमें मार दें तो चल्डी से ना हम लोग करते हैं पीछे वाली गेट सए जिस गेट से आये थे हम लोग उसी गेट से नहीं जाने वाले हम लोग जाएंगे दूसरे गेट से और यह देखो बाई इसको देखो अलगी बदमाश बन रहा है यहाँ पर इतनी तेज गाड़ी ठोकी ना बिचारे का गेम के साथ साथ दिमाग भी चकरा गया होगा अभी ना फटवर्ट हम लोग यहाँ से निकल लेते हैं तो भाई देखो अभी ना सब कुछ फ्रैंकलीन के हाथ में है क्योंकि ना अपने पीछे बहुत सारी पुलिस पड़ी हुई है और इन सब कुछ फ्रैंकलीनी कंट्रोल कर सकता है क्योंकि उसके बहुत कड़ी गन है मैं तो बस अपनी गाड़ी को बढ़िया तरीके से चला सकता हूं और सामने से जो जो पुलिस वाले आएंगे उनको टकर मार के अटा सकता हूं जैसे कि मैंने भी हटा दिया तो कि गाईसर अभी हम लोग फिलाल बिल्कुल सेफ है पुलिस वालो ने भी हमारा पीछा जोड़ दिया है लेकिन गाईसर एक दिक्कत आगी है मतलब कि अभी मैं सीधा जाने वाला हूं सबसे पहले दा लॉस्ट गैंग के बंदों के बास अब जो ग्रीन गैंग के बंदे थे ना वो तो फिलाल फ्रैंकलीन के दोस्त हैं और वो लोग हमारी मदद करने के लिए आ रहे हैं यानि कि जब हम लोग بिग माफिया को मारने जाएंगे तो वो लोग हमारे साथ चलने वाले हैं और लेकिन जो मतलब ना लॉस्ट गैंग के बंदे आना हूं अपनी गाड़ी को जो मैं यहीं पर साइड में पाक कर देता हूँ क्योंकि ना मैंनी चाहता कि यह लोग मेरी टेरिरिस्ट वाला टैंक जो है देखे अगर इन लोगों ने वाला टैंक देख लिया ना तो यह लोग बिचारे वैसी डर के मारे भाग जाएंगे अभी ना अंधर चल के इन से बात करते हैं यह देखो बाई यहाँ पर खड़े हैं सारे के सारे अधा लॉष गैंगे दे और उनका में मैनेजर वह लोग थैश्या पर न कि我们へ बने रहे हैं अब जो में इनका हैड है ना वो भी हमार से पिटने वाला है, भाई साब हम लोग कुछ कहां नहीं रहे तो ये लोग बदमाश बन रहे हैं, गाईजर सची में, दा लॉस्ट गैंग के बन्दे भी ना थोड़ी बहुत कभी को और फालतू हरकत करते हैं, एक बार ये ना एक काम करता हूँ, इनके ओफिस के अंदर चलता हूँ, और यहाँ पर ना सीधा इनके मैनेजर से बात करूँगा, और मैं मैनेजर कहां पर मिलेग की तरफ में ये बैठी हूँ है, दा लॉस्ट गैंग की मैनेजर, और यहाँ पर ये बन्दों का पैसो का बटवारा चल ले अच्छा है, तो ठीक है, तो की गाईजर अभी ना फिलाल मेरी यहाँ पर दा लॉस्ट गैंग की मैनेजर से बात होगी, और यह कह रही कि हम लोग अब यहाँ पर इसके में टोटल पांच बन्दे यहाँ पर जितने भी बन्दे ना सबको अपने साथ ले जाओंगा, और जहाँ पर यह लोग बन्दे मार के सबकी लाश बिचाते थे, वहीं पर मैंने इसकी लाश बिचा दिया, यह काम करता हूँ ना, इसकी बोडी में लग रहा है, Lost Gang के बन्दे हमार साथ चलके ना, बस पिटने वाले हैं और कुछ नी, तो कि guys यार, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पारे हो, मैंने कहा था ना, Lost Gang के बन्दों के बन्दों के पास धंके वैपन नहीं हैं, मतलब यहाँ पर सिर्फ दो ही बन्दे हैं, जिन लग इस तरफ में आकर बैट गया है, और यह लोग एक एक करके जल्दी से ट्रक के अंदर बैटना शुरू कर रहे हैं, तो बैटना जल्दी बैट हो भी इतना जादा टाइम नहीं है, और यहाँ पर एक बंदा नहीं आ रहा भाई, तेरको क्या दिक्कत होगी, जल्दी से आजा इस वाले गेट से मैं अपना ट्रक के अंदर बैट चुगे और मैंने ट्रैवर को भेज दिया अपना टैंक लेने, जिसके अंदर हम मिलिटरी बेस से सारे के सारे वैपन चुरा कर लाए है, क्योंकि वह अला टैंक भी तो ले जाना बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो तुकी गाइस जैसा कि आप लोग यहां पर सामने की तरफ में देख पारे हैं, ट्रैवर जो है दूसरे वाले टैंक के अंदर जाकर बैट चुका है, जिसके अंदर हम आपने सारे के सारे वैपन जो है रखे हुए हैं, और अभी हम लोग जाने वाले हैं सीधा लेस्टर के पास और वहीं पर सारे के सारे green gang के बंदे भी हैं, और वहीं से हम lost gang के बंदे को भी ले जाएंगे, और सब में weapons बाटेंगे, और फिर सीधा हम लोग जाएंगे big mafia के पास उसको मारने के लिए, तुकी गाइस अर अभी फिलाल जैसा कि आप लोग यहां पर देख पारे हो, अभी मैं अपने ट्रक बगाते बगाते पोच चिकाओं सीधा लेस्तर के नए वाले office में, और यहां पर जल्दी से अपने ट्रक को यहीं पर पार कर देता हूं, और जल्दी से हम लोग बाहर निकलते हैं, और ट्रैवर कहां पर रह गया, और मेरे साब से तो ट्रैवर हमारे हमें और ट्रैवर ने, मैं और फ्रेंकली ने, टीन उने न पूरी की आर्मड ड्रस पहल ने जो कि मैं लेस्टर ने लाकर दिया हैं, और यहां पर ना लेस्टर ने सारे के सारे वेपन निकालके इन लोगों को बाट भी दिया हैं, मतलब कि अभी हमार पास किसी भी चीज़ क कमी नहीं है सारे के सारे वैपन भी होगे है और एक दम बड़ी असे ड्रस भी होगे जिसके अंदर हमें गोलियों का ज्यादा असार नहीं पढ़ने वाला यानि कि अब बिग माफय का खेल खतम होने वाला है कुछ ही देर में तो अभी जल्दी से सारे के सारे लोग गाड़ी म मैं सबसे आगे जाने वाले अटैक करने के लिए क्योंकि हमारे पास जो है पूरी की पूरी आर्मर ड्रेस है और सबसे तकड़ी तकड़ी गन भी हमारे पास ही है तो गाइस यार आज बिग माफय का खेल जो है न सची में खतम होने वाला है तो चलो गाइस यार आज है फ्र सीधा मारेंगी भाई अभी हम लोग, बिलकुल वे छुप छुप कर नहीं जाने वाले, सीधा घर में घुसके मूँ तोड़ेंगे, जो करना है कर लो, आज वाई, जिसको बुलाना है बुला लो, यहाँ पर अभी मैं सीधा अपनी बस गोलिया चला कर रखूँगा, बस ये ल अलग सीक्योरीडी काड और अब अलग सीक्योरीडी काड है, और सामने की तरफ में जितनी भी इसकी गाड़ी है थी भाई, सारी की सारी अभी जलने वाली है, क्योकि नहीं महाँ पर काफी सारे बंदे थे, और उन्हें मारने के लिए मुझे उस गाड़ी को जलाने ही कुछ नहीं चोड़ने वाला भाई, यहाँ पर इसने मेर से पंगा लेकर ना बहुत बड़ी गलती करिया और यह गई सारी की सारी गाड़ियां भाई, अभी जल्दी से मैं भी घर के अंतर घुस जाता हूँ, और अपनी ना मैं M416 मैंने निकाले और यहाँ पर जो भी होग जो की इसके मिलिटरी वेस में थे, अभी यहाँ पर थोड़ा सा ओर आगे चलते हैं और यहाँ पर एक दो को यह खड़ा हुआ, चलती रही हैसी की तैसी, यहाँ पर फिडाल मैंने सब को मार दिया है, तो गाईसर अभी न अच्छी बात तो यह है कि मैं अपने साथ में फ् जो की बहुत खतरनाक वेपन है, एक के सामने खड़ा हुआ, एक एरा चलती रही हैसी की तैसी, निकल, सामने वाले कमरे में भी एक है, इसको भी मार हो भाई, अभी तो फिलाल यहाँ पर मैं बहुत सारे लोग को मार चुका और यहाँ पर अंदर वाले कमरे भी एक साइक सि जो भी आँ आ रहा, मेरे को लग रहा है, जब मैंने इसके उपर स्नाइपर चलाई थी नहीं तो वो शायद यहाँ से भाग गया था, ओ भाई साब, इतने सारे बंदे सामने की तरफ में बैठे पड़े बाहर निकलो, जो भाई साब, अंदर की तरफ में बैठे पड़े है, बाहर नहीं निकलोगे, अंदर चुपचा बैठे पड़े है, मेरे को लग रहा है, बिग माफिया अंदर ही होगा, क्योंकि इतनी जादा सेक्योरिटी अगर है, तो बिग माफिया है तो यहीं पर, और यहाँ पर जो जो बंदे अंदर थे, उनको तो मैंने मार दिया, सामने सार, अभी तो फिलाल मैंने पूरा का पूरा घर चेक कर लिया है, नीचे वाला फ्लोर भी, ऊपर वाला फ्लोर भी, लेकिन आम बालकोनी रहागे, क्या पता वो बालकोनी में, जहां बैठके टीवी देखता है, वहीं पर अपना बैठा हो, और यहाँ पर सामने की तरफ में इतने सारे बंदे बालकोनी में था, और यह देखो, भाई साब जी मर चुके हैं, लेकिन फिर भी मार रहे हैं, और यहाँ पर न मिर को लग रहा है, इस ग्रिल में करंट आता है, सारे की सारे बंदों की हालत धेखो, भाई साब क्या हो गई है, अभी जल्दी से हम लोग चल और एक ये छुपा हुआ, भाई साब बहुत जौदा बंदे है, यहाँ पर मैं अभी अभी बंदे मार की गया था, पता नहीं इतने सारे बंदे वापिस कहां से आ गए, एक रूम रह रहा है भाई साब, यह नीचे से और आये जा रहे हैं भाई, गाई साब मुझे नहीं समझ मेरे को मारने के लिए, वो मेरा कुछ नहीं भी गाड़ पाएंगे, अभी न मैंने बहुत सारे स्मोक तो डाल दिया है, तो गाईसर मैंने कमरे के अंदर स्मोक डाल देता और बहुत जादा खासने के वाज आ रहे हैं, यहाँ पर जितने भी बंदे थे, अभी फिलाल मैंने सब को डाउन कर दिया, अंदर वाले कमरे में चल कर देखता है क्या सीन है, यहाँ पर मैंने को लग रहा है, और मैंने इसको करेंट लगा के भ्योश कर दिया है, ओ भाई साब, अंडर वोटर माफिया, तू भी भ्योश हो, वैसे तो बिचारा यह ओ लड़ी भ्योश हो चु बहुत जड़ा सिक्यूरिटी थी, अभी जल्दी से हम लोग चलते हैं नीचे की तरफ में, भाई पूरा का पूरा घर चेक कर ले हैं, मुझे नहीं समझा रहा, बिग माफिया कहां पर हो सकता है, भाई मतलब जो प्लैन था ना, वो इस टाइम पर पूरा का पूरा मेरे टैक करा, वहाँ पर सारी की सारी सिक्यूरिटी तो थी, लेकिन बिग माफिया वहाँ पर था ही नीच, और यहाँ पर यह इतने ज़्यादा खतरनाक बंदे हैं, भाई साब खतम होने का नाम इन ले रहें, बाहर की तरफ में अलग हैं, अंदर अलग हैं, बाहर एक तो पुल चारा बिग माफिया, भाई साब यहाँ पर तो इसने अपनी गाड़ी भगा लिया, भाई बिग माफिया को मुझे नी चोड़ना, अभी जल्दी से ना मुझे इसका पीछा करना पड़ेगा, जल्दी से मैं गाड़ी के अंदर बैठता हूँ, यहाँ पर बिचारे के करना मैंने भी ले लिया, तो कि जैसा कि आप लोग यहाँ पर सामने की तरफ में देख पारे हो, बिग माफिय कार मेरे एकदम आगे चल लिया है, और हम दोनों के पास में एकदम सेम कार है, यानि दोनों कार की स्पीड भी बराबर है, यानि कि जो मुकाबला है वो पूर का जदा आगे निकल गया, और यह किस तरफ में जाना चारा है, मुझे ना यह भी देखना पड़ेगा, अभी तो फिलाल यह मेरे से जादा दूर नी है, और मैंने इसे मारना नी चाहता, अगर मैंने बिग माफिय को मार दिया ना, तो फिर मज़ा नी आने वाला, मैं इसे जि मेरी गाड़ी मोड दी, उसने उल्टा, भाई साब दोनों के पास ना एकदम सेम का रहा है, उसकी भी आर्मर्ड का रहा है, मेरी भी आर्मर्ड का रहा है, लेकिन यार यह जाना कहा चा रहा है, मुझे यह पता करना पड़ेगा, क्योंकि यह जिसे ताप से गाड़ी बगा तो मुझे लग रहे ना कि एरपोड की तरफ में भागना चार रहा है गाड़ी रोग तो बहुत ज़दा दूर चले साब से इसकी गाड़ी पीछे वाले पेड़े में अठक गई अभी मैं से बाहर निकल के सीधा मारने वाला हूं गाडी रोक तेरी भैंस के डंग गाडी रोक बागेने की कोशोच मत करेयो गाडी रोक अभे भाई भगाया लिए इसने शिट आर भाई साम मुझे तो नजर भी नहीं आ रहा वो कहां की तरफ में चला गया शिट ट्यार तो गाई तर अभी तक तो उसकी गाड़ी मेरे आगया के चल ली थी लेकिन अभी मुझे नहीं समझ आ रहा कि वो कहां की तरफ में चला गया एक काम करता हूँ ना मैं सीधा एरपोर्ट निकलता हूँ क्योंकि मुझे 100% बता है वो एरपोर्ट ही जाएगा और ये पूरा का पूरा रस्ता ना एरपोर्ट का ही उसने पकड़ा था और सामने एक गाड़ी जा रही है ये उसी की गाड़ी है क्या शैसे उसी की गाड़ी मे आयता हूँ ताकि इसे रोकनी पड़े और भाई इसने भगा ली अभी याँ पर ना कुछ भी करके इसकी गाड़ी मेरे को रुकवानी है भाई साब ये बंदा गाड़ी रोकने का नाम ले ही नी रहा है भाई ओ शिट अभी अंदर भगा ली इसने सीधा एरपोर्ट के मैं भी चल दी से ना एरपोर्ट के अंदर निकलता हूँ एक तो यार ये मेरी गाड़ी का टायर भी अभी पंचर होना था क्या यार भाई साब मेरे साब से बिग माफिया बहुत आगे निकल गया होगा और वो देखो सामने प्लेन के अंदर बैटने चा रहा है रुख जा तेरी भ कुछ भी नहीं कर सकता मेरे पास एक आइडिया है मैं अपनी गाड़ी लेता हूँ मतलब कि जो मेरा प्लेन है उस प्लेन में बैटके मैं यहां से निकलता हूँ और यहां पर भाई सची में इसकी गाड़ी भी पूरी की खराब होगी है जल्दी से मैं अपनी गाड़ी में बैटता हूँ अब यार पता नहीं उसका प्लेन कहां चला गया गाईस वो देखो बहुत जाता दूर जा चुका है एक काम करता हूँ ना स्नाइपर मारने ही कोशिश करता हूँ क्या पता लग जाए वैसे तो मुझे नहीं लगता कुछ होने वाला है उसका प्लेन जब बिश्वास नहीं हो रहा मतलब क्यार सिर्फोर सिर्फ दो सेकेंड की विजह से आज बिग माफिया हमारे आतों से बच गया मतलब अगर मैं दो सेकेंड पहले भी यहाँ पर पहुच जाता ना तो मैं बिग माफिया को मार देता क्योंकि वो जैसी प्लेन के अंदर बैठा सि अची में बहुत जादा तेज उड़ रहा था उसका प्लेन पता नियार कौन सा प्लेन था रेड गलर का था मैंने तो आस तक ऐसा प्राइवेट जट कभी नहीं देखा लेकिन जो भी हो यार अभी लेस्टर का जो प्लैन है वह पहली बार ऐसा हुआ है कि इतनी बुरी तरह फेल हो गया और हमने सब को मार दिया A to Z बंदे जितने भी थे सारी सिक्यूरिटी को मार दिया लेकिन जो में बंदा था बिग माफिया भाई वो बच गया तो गाईज यार मुझे तो लग रहा था कि बिग माफिया जो है अपने घर पर है नहीं इसलिए मैं वहां से निकल लेकिन जैसे निकलने लगा भाई तभी मेरे को वो नीचे की तरफ में नजर आ गया और मतलब कि इतना ज़्यादा सब कुछ इतनी जल्दी जल्दी हुआ कि ना ही मैं फ्रैंकलिन को बुला पाया ना ही मैं ट्रैवर को बुला पाया भाई तो गाईजर अभी ना बहुत गाड़ी जो मैंने पीछी चोड़ दी क्योंकि मुझे यहाँ पर एक बाइक नजर आगी थी बहुत बड़ी ऐसी अभी ने इस बाइक से मैं जाने वाला हूँ और हाँ मेरी लेस्टर से कॉल पर बात हो गी है और लेस्टर ये कह रहा है कि जो बिग माफिया के मैंशन है ना उसके पहले एक जगा है जल्दी से ना उसकी पार्किंग में आजो एक बहुत बड़ी दिक्कत होगी है अभी ना चल कर देखते है भाई पता नहीं क्या सीन होगा मेरे साब से ना फ्रैंकलीन के साथ कुछ ना कुछ हुआ होगा तोकि फ्रैंकलीन उस टाइम पर पुलिस वालों को मारने में बहुत ज़धा बिजी था पता नहीं यार ट्रैवर कहां पर चला गए एक बारी ना मैं उसे फोन करकर देख लेता हूँ क्या पता मेरे फोन से मिल जाए लेकिन यार ये देखो बिजी बता रहा है पता नहीं क्या सीन हो गए यार अभी खेर छोड़ो जो भी है तो चलो गाईज आर आज क्षो वाली वीडियो में इतनी है अगर आपको ये वाली वीडियो ची लगयो तो फटा वर्ट इस वीडियो चा कर लाइक कर देना इस वीडियो पर ये म मांawk करते हैं हम लोग उनली 6 लाइक के लिए बात करने के लिए डिस्कॉर्ट जोइन कर लो, इंस्टा एंड डिस्कॉर्ट दोना के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, तो जल्दी से जाओ जोइन कर लो, तो आज किस वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, गुड़ बाइ!